सर्वेभ्यो नमो नमः। मम नाम डॉक्टर लूनेश कुमार वर्मा। अहं रायपुर जिलान्तर्गते शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय छछानपैरी मध्ये पदस्थोऽस्मि। अद्य वयं पठामः दशम्यां कक्षायाः पाठः यात्रामंगलम प्रति। प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं भारत के इतिहास के विषय में। भारत के इतिहास के साथ साथ हम यदि वर्णों के इतिहास को भी जानें तो निश्चित रूप से ये हम सब के लिए गौरव का विषय है। जैसे हम विभिन्न वर्णों की बात करते हैं, अ की बात करते हैं, क की बात करते हैं, ख की बात करते हैं, अ से लेकर ह तक के वर्ण, विभिन्न वर्णों की बात करते हैं। क्या आपने कभी इन वर्णों के विषय में सोचा है? ये जितने वर्ण होते हैं इन सबका अपना अपना अर्थ होता है। जैसे अ कहते हैं, अ कहा जाता है अक्षर को, ब्रह्म को कहा जाता है। इसी तरह से जैसे हम ख की बात करें तो ख कहा जाता है, ख का मतलब होता है आकाश। जैसे खगीय प्राणी कहते हैं, खगी से, ख से ही खग बना है। ख मतलब होता है आकाश और ग का मतलब होता है गमन करने वाला, अर्थात जो आकाश में गमन करता है उसको खग कहा जाता है। आप अभी तक सामान्य रूप से जानते रहे हैं कि खग का तात्पर्य चिड़िया या पक्षी होता है, लेकिन चिड़िया या पक्षी को खग क्यों कहा जाता है? इसका उत्तर यह है कि ख चूंकि आकाश को कहा जाता है और उस ख अर्थात आकाश में गमन करने वाला जो होता है उसे खग कहा जाता है। इसी तरह से यदि हम खगीय पिंडों की बात करें, अर्थात आकाश में जो पिंड हैं उन्हें आकाशीय पिंड कहा जाता है, खगीय पिंड कहा जाता है। प्यारे बच्चों, आप लोगों ने जैसे भूगोल नाम तो सुना है। भू का मतलब होता है पृथ्वी या धरती और गोल, तो भूगोल कहते हैं तो इसके अंतर्गत यह जो पृथ्वी आपको दिखाई दे रही है इसके विभिन्न संरचनाओं का, विभिन्न सतह का, इनके विभिन्न खनिज पदार्थ जो हैं, इन सब का अध्ययन हम भूगोल के अंतर्गत करते हैं। इसी तरह से एक शब्द होता है खगोल। ख का तात्पर्य होता है आकाश और गोल। आकाश कैसा है, जैसे भू धरा जो है गोल है, उसी तरह से आकाश भी कैसा है, गोल है, आदि है, अनंत है, इसका कोई और छोर नहीं है।
तो खगोल उस शास्त्र को कहा जाता है या उस विज्ञान को कहा जाता है जिसमें आकाशीय पिंडों का अध्ययन किया जाता है। भारतीय खगोल विज्ञान की कुछ शुरुआती जड़ें हिंदू घाटी सभ्यता या उससे पहले की अवधि की मानी जा सकती है। खगोल विज्ञान बाद में वेदांग के एक अनुशासन के रूप में विकसित हुआ या वेदों के अध्ययन से जुड़े सहायक विषयों में से एक, जो 1500 ईसा पूर्व या उससे भी पुराना है। बात कर रहे हैं खगोल विज्ञान की, तो यह विज्ञान भारत में ही विकसित हुआ है। प्रसिद्ध जर्मन खगोल विज्ञानी कापरनिकस से लगभग 1000 वर्ष पूर्व आर्यभट्ट ने, आर्यभट्ट आप चित्र में देख भी पा रहे हैं, तो आर्यभट्ट ने पृथ्वी की गोल आकृति और इसके अपनी धुरी पर घूमने की पुष्टि कर दी थी। आज जैसे कहा जाता है कि सूर्य जो है स्थिर है और पृथ्वी जैसे और अन्य जो नौ ग्रह हैं ये सभी सूर्य के चक्कर लगाते हैं। सौरमंडल की बात करते हैं तो सौरमंडल में सूर्य जो है स्थिर है और अन्य जो ग्रह हैं वो क्या करते हैं, सूर्य के चक्कर लगाते हैं, उसकी परिक्रमा करते हैं, ये कहा जाता है। तो इसकी पुष्टि प्रसिद्ध खगोल विज्ञानी कापरनिकस से 1000 वर्ष पूर्व भारत के खगोलविद आर्यभट्ट ने कर दिया था। इसी तरह से आइजक न्यूटन से 1000 वर्ष पूर्व ही ब्रह्मगुप्त ने पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण की पुष्टि कर दी थी। आज हम जानते हैं कि गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का प्रतिपादक न्यूटन है, लेकिन यदि आप भारतीय शास्त्रों को देखें तो वहां आप पाएंगे कि ब्रह्मगुप्त ने सर्वप्रथम पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत की पुष्टि की थी। यह बात अलग है कि किन्हीं कारणों से इनका श्रेय पाश्चात्य वैज्ञानिकों को मिला। भारतीय खगोल विज्ञान का उद्भव वेदों से माना जाता है। वेद आप जानते हैं विश्व के प्राचीनतम ग्रंथ हैं और प्रश्न किया जाता है कभी कि वेदों की संख्या कितनी है, तो आप भली भांति जानते हैं कितनी है। बिल्कुल सही, वेदों की संख्या है चार। कौन कौन से वेद हैं? वे वेद हैं ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। तो इस तरह से ये चार वेद हैं। वैदिक कालीन भारतीय धर्म प्राण व्यक्ति थे। वे अपने यज्ञ तथा अन्य धार्मिक अनुष्ठान ग्रहों की गति के अनुसार शुभ लग्न देखकर किया करते थे। शुभ लग्न जानने के लिए उन्होंने खगोल विज्ञान का विकास किया था।
वैदिक आर्य सूर्य की उत्तरायण और दक्षिणायन गति से परिचित थे। आज हम कहते हैं कि सूर्य कभी उत्तरायण हो गया, कभी दक्षिणायन हो गया, तो इसकी यह जो उत्तरायण और दक्षिणायन होने की गति है, इसको वैदिक कालीन जो भारत के ऋषि महर्षि थे, जो वैज्ञानिक थे, वे इससे परिचित थे। वैदिक कालीन खगोल विज्ञान का एकमात्र ग्रंथ वेदांग ज्योतिष है। इसकी रचना लगध नामक ऋषि ने ईसा से लगभग सौ वर्ष पूर्व किया था। महाभारत में भी खगोल विज्ञान से संबंधित जानकारियां मिलती हैं। महाभारत कहते हैं भारत के दो प्राचीन महाकाव्य हैं, एक है रामायण जिसकी रचना आदि कवि वाल्मीकि जी ने किया, और दूसरा है महर्षि वेदव्यास विरचित महाभारत। तो महाभारत में भी खगोल विज्ञान से संबंधित जानकारियां मिलती हैं। महाभारत में चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण की चर्चा है। इस काल के लोगों को ज्ञात था कि ग्रहण केवल अमावस्या और पूर्णिमा को ही लग सकते हैं। इस काल के लोगों का ग्रहों के विषय में भी अच्छा ज्ञान था। वेदांग ज्योतिष के बाद लगभग एक हजार वर्षों तक खगोल विज्ञान का कोई ग्रंथ उपलब्ध नहीं होता है। पांचवी शताब्दी में आर्यभट्ट ने सर्वप्रथम लोगों को बताया कि पृथ्वी गोल है और यह अपनी धुरी पर चक्कर लगाती है। इससे पहले यह माना जाता था कि पृथ्वी स्थिर है और सूर्य आदि अन्य पिंड जो हैं ये घूमते हैं, ये परिक्रमा लगाते हैं, यह माना जाता था। लेकिन आर्यभट्ट ने यह सिद्ध किया कि पृथ्वी गोल है और यह अपनी धुरी पर चक्कर लगाती है, जिसके कारण से दिन और रात जैसी अवस्थाएं होती हैं। उन्होंने पृथ्वी के आकार, गति और परिधि का अनुमान भी लगाया था। आर्यभट्ट ने सूर्य और चंद्र ग्रहण के सही कारणों का पता लगाया। उनके अनुसार चंद्रमा और पृथ्वी की परछाई पड़ने से ग्रहण लगता है। उन्होंने यह भी बताया कि चंद्रमा में अपना प्रकाश नहीं है, वह सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होता है। सामान्य रूप से आज हम देखते हैं तो हमको लगता है कि नहीं, सूर्य भी एक प्रकाश पिंड है और चंद्रमा भी प्रकाश पिंड है। जिस तरह से सूर्य अपने प्रकाश से प्रकाशित होता है, उसी तरह से चंद्रमा भी अपने प्रकाश से प्रकाशित होता है, ऐसा हमें प्रतीत होता है। लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। आर्यभट्ट ने यह प्रतिपादित किया कि चंद्रमा का अपना कोई प्रकाश नहीं होता है, उसका प्रकाश जो होता है वह सूर्य का प्रकाश है, जिसका प्रतिबिंब के रूप में वह चमकता है, इसलिए हमें चंद्रमा जो है प्रकाशमान दिखाई देता है।
इसी प्रकार आर्यभट्ट ने राहु केतु के द्वारा सूर्य और चंद्रमा को ग्रस लेने या ग्रास लेने के सिद्धांत का खंडन किया। अभी तक ये धार्मिक मान्यता रही है कि राहु और केतु ये दोनों राक्षस हैं जो सूर्य और चंद्रमा को ग्रस लेते हैं। तो इस सिद्धांत का उन्होंने खंडन किया और ग्रहण का सही सिद्धांत, सही और वैज्ञानिक रीति से सिद्धांत प्रतिपादित किया। आर्यभट्ट ने आर्यभट्टीय तथा आर्य सिद्धांत नामक ग्रंथों की रचना की थी। आर्यभट्ट के बाद छठी शताब्दी में वराह मिहिर नाम के खगोल वैज्ञानिक हुए। विज्ञान के इतिहास में वे प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने कहा कि कोई ऐसी शक्ति है जो वस्तुओं को धरातल से बांधे रखती है। यदि हम किसी वस्तु को कहीं दूर फेंकते हैं या ऊपर फेंकते हैं तो वापस पृथ्वी पर आ जाती है। मतलब कोई तो शक्ति है जो इन चीजों को बांध कर रखती है, अपनी ओर खींच कर रखती है। आज इसी शक्ति को गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। वराह मिहिर का कहना था कि पृथ्वी गोल है, जिसके धरातल पर पहाड़, नदियां, पेड़ पौधे, नगर, गांव आदि फैले हुए हैं। पंच सिद्धांतिका और सूर्य सिद्धांत उनकी खगोल विज्ञान संबंधी पुस्तकें हैं। इनके अतिरिक्त वराह मिहिर ने बृहत संहिता और बृहत जातक नाम की पुस्तकें भी लिखी हैं। इसके बाद भारतीय खगोल विज्ञान में ब्रह्मगुप्त का भी काफी महत्वपूर्ण योगदान है। इनका कार्यकाल सातवीं शताब्दी से माना जाता है। वे खगोल विज्ञान संबंधी गणनाओं में संभवतः बीज गणित का प्रयोग करने वाले भारत के सबसे पहले महान गणितज्ञ थे। ब्रह्मगुप्त सिद्धांत इनका प्रमुख ग्रंथ है। इनके अतिरिक्त जीवन के अंतिम वर्षों में ब्रह्मगुप्त ने खंड खाद्यक नामक ग्रंथ भी लिखा था। उन्होंने विभिन्न ग्रहों की गति और स्थिति, उनके उदय और अस्त, युति और सूर्य ग्रहण की गणना करने की विधियों का वर्णन किया है। अर्थात ग्रह किस प्रकार गति करते हैं, कौन से ग्रह की कितनी गति होती है, कितने दिनों में कौन किसकी परिक्रमा करता है, इसके विषय में उन्होंने महत्वपूर्ण जानकारियां दी थी। ब्रह्मगुप्त का ग्रह संबंधी ज्ञान प्रत्यक्ष अर्थात वेद या कहें कि अवलोकन पर आधारित था। उन्होंने गणना किया था, उन्होंने जो जो बातें कही थी उसको उन्होंने सिद्ध किया था। उन्होंने प्रत्यक्ष अनुभव के आधार पर ये बातें कही थी। उनका मानना था कि कभी गणना और वेद में अंतर पड़ने लगे तो वेद द्वारा गणना को शुद्ध कर लेना चाहिए। वे पृथ्वी को गोल मानते थे तथा पुराणों में पृथ्वी को चपटी मानने के विचार की उन्होंने कड़ी आलोचना की है। ब्रह्मगुप्त आर्यभट्ट के अनेक सिद्धांतों के साथ पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूमने के सिद्धांत के भी आलोचक थे। ब्रह्मगुप्त पृथ्वी की आकर्षण शक्ति के सिद्धांत से सहमत थे, अर्थात पृथ्वी कोई चीज को अपनी ओर खींचती है, इस सिद्धांत के वे समर्थक थे। उनके अनुसार वस्तुएँ पृथ्वी की ओर गिरती हैं क्योंकि पृथ्वी की प्रकृति है कि वह उन्हें अपनी ओर आकर्षित करे। ब्रह्मगुप्त के बाद खगोल विज्ञान में भास्कराचार्य का विशिष्ट स्थान है। इनका समय 12वीं शताब्दी था। वे गणित के प्रकांड विद्वान थे। उन्होंने सिद्धांत शिरोमणि और करण कुतूहल नामक दो ग्रंथों की रचना किया था। खगोलविद के रूप में भास्कराचार्य ने अपनी तात्कालिक गति की अवधारणा के लिए प्रसिद्ध हैं। इससे खगोल वैज्ञानिकों को ग्रहों की गति का सही ज्ञान प्राप्त करने में मदद मिलती है। भास्कराचार्य ने एक तो गोले की सतह और उसके घनफल को निकालने के जर्मन ज्योतिर्विद केपलर के नियम का पूर्वाभ्यास कर लिया था। उन्होंने सत्रहवीं शताब्दी में जन्मे आइजैक न्यूटन से लगभग 500 वर्ष पहले गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत भी प्रतिपादित कर दिया था। लेकिन कुछ कारण ऐसे रहे जिसके कारण से गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत को प्रतिपादित करने का श्रेय उन्हें नहीं मिल सका और यह श्रेय न्यूटन को आज प्राप्त है। प्यारे बच्चों, जब हम आसमान में देखते हैं तो आसमान रंग बिरंगा दिखाई देता है। जब हम आसमान में बिखरे हुए विभिन्न प्रकृति के तारों को देखते हैं तो उनको देखकर मन में कौतूहल जागृत होना स्वाभाविक ही है। तो ऐसे ही इन तारों को देखकर बहुत आश्चर्य होता है और उस आश्चर्य की भावना को बनाए रखने के लिए कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उन रहस्यों की गहराई से जाँच करने में लग जाते हैं। तो ऐसे ही कुछ कारण हैं जिसके कारण से खगोल के अध्ययन के लिए लोग प्रवृत्त होते हैं। इस संदर्भ में महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय 1688 से 1743 तक का इनका समय है, का उल्लेख करना आवश्यक है। उन्होंने उत्तर भारत में पाँच वेधशालाओं का निर्माण करवाया। इन वेधशालाओं में खगोल अध्ययन के कई यंत्र हैं। वे हिंदू, अरबी व यूरोपीय खगोल शास्त्र से परिचित थे। उन्हें यूरोप में दूरबीन के उपयोग की भी जानकारी थी और उन्होंने अपने शहर में छोटी-छोटी दूरबीनें बनाकर भरसक प्रयत्न किया। इसी तरह से 16वीं से 18वीं सदी के दौरान भारत के खगोलीय प्रयासों पर एक नज़र डालें तो हम पाते हैं कि यूरोप से आए जेसुइट्स के माध्यम से ये चीज़ें अब संभव होने लगी थीं। ये जेसुइट्स भूगोल व मानचित्रण में दक्ष थे और व्यावहारिक खगोल शास्त्र के ज्ञाता थे। इनमें से कई जेसुइट्स ने सवाई जयसिंह के वेधशाला में भी काम किया। ईस्ट इंडिया कंपनी भी खगोलीय क्रियाकलापों को बढ़ावा दे रही थी तथा उसने कई आधुनिक वेधशालाओं के निर्माण में मदद किया। इनमें से मद्रास वेधशाला विशेष रूप से उल्लेखनीय है। यह सत्रह में बनकर तैयार हुआ और इसे कोडाइकनाल कोडाइकनाल वेधशाला का पूर्ववर्ती माना जा सकता है। इन सारे प्रयासों से पता चलता है कि एक लंबी परंपरा का परिणाम था कि पश्चिमी खगोल शास्त्र को पराया नहीं माना गया और जल्दी ही इसके भारतीय अध्येता भी उभर कर सामने आए। इसी का नतीजा था कि एम एन साहा और वेणु बप्पा जैसे वैज्ञानिकों ने आधुनिक खगोल शास्त्र में उल्लेखनीय योगदान दिया। आज भी भारत में अपनी प्राचीन खगोल परंपरा को जीवित रखने तथा साथ ही वैज्ञानिक अन्वेषणों को अपनाने के सतत प्रयास चल रहे हैं। इन्हीं प्रयासों की कड़ी में हम देखते हैं कि भारत ने अनेक कृत्रिम उपग्रहों को आसमान में स्थापित किया है, विभिन्न कक्षों में स्थापित किया है, जिसके कारण से आज हम जिस सैटेलाइट की बात करते हैं ये सभी कृत्रिम उपग्रहों के कारण से संभव हो पा रहे हैं। इसी तरह से प्रक्षेपास्त्र के जनक अब्दुल कलाम को भला कौन भूल सकता है। और हम बात करें वैज्ञानिक प्रगति की, तो वैज्ञानिक प्रगतियों में हम यदि चंद्रयान की बात करें तो चंद्रयान वन, चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री जैसे प्रयास हुए हैं और इनमें से सबसे महत्वपूर्ण चंद्रयान तीन का अभियान रहा है। यह चंद्रयान तीन का अभियान चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव, जहां तक अभी विश्व के कोई भी देश पहुंचने में सफल नहीं हुए थे, वहां भारत के खगोलविदों ने अपनी तकनीकी कौशलता का परिचय देते हुए वहां अपना उपग्रह भेजने में सफलता प्राप्त किया है। इसी तरह से मंगल में, मंगल ग्रह में भारत ने अपने पहले प्रयास में ही मंगलयान भेजने में सफलता प्राप्त किया। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से यह भारत का इतिहास रहा है खगोल विज्ञान के क्षेत्र में। तो निश्चित रूप से हम अब हमें अपने इतिहास पर गर्व है। और आइए, यह जो आज की जो प्रगति है, आज के वैज्ञानिकों की जो प्रगति है मंगल पर मंगलयान भेजने की, उसके संदर्भ में आज का हमारा यह पाठ है यात्रामंगलम् प्रति। तो सबसे पहले हम इस पाठ को सुनते हैं।
त्रयोदशः पाठः। यात्रामंगलम् प्रति। विषय प्रवेश। अंतरिक्ष के ज्ञान विज्ञान की परंपरा में भारतीयों का योगदान वंदनीय रहा है। इसी परंपरा की एक कड़ी इसरो द्वारा प्रक्षेपित मंगलयान है। इसरो के इस सफल अभियान ने अंतरिक्ष संबंधी शोध के क्षेत्र में संपूर्ण विश्व में भारत का वर्चस्व स्थापित किया है। प्रस्तुत पाठ में मंगलयान से संबद्ध कई तथ्यों को उद्घाटित किया गया है। पंच नवम्बरः त्रयोदशोत्तरद्विविंशतेः ख्रीस्ताब्दस्य बुधवासरे सर्वत्र मङ्गलं मङ्गलमिति ध्वनिः भारते व्याप्ता आसीत्। भारतीयानां दृष्टिः इसरो संस्थायाः मंगल कार्यक्रमे आसीत्।
श्रीहरिकोटायाः सतीशधवनान्तरिक्षकेन्द्रे उपस्थिताः जना उल्लसिताः आसन्। प्रायः सार्धसप्तवादने मङ्गलयानस्य प्रवाहकः भागः सक्रियः अभवत्। ततः निमेषानन्तरम् एव तस्य साफल्यम् असाफल्यं वा निर्धारितम् आसीत्। परं बुधवासरः मङ्गलमयः अभवत्। यदा मां मार्स् आर्बिटर् मिशन् इत्यस्य प्रथमं चरणं सफलं जातम्। मङ्गलयानस्य सफलपरीक्षणेन न केवलं भारतस्य अपितु एशिया महाद्वीपस्यापि प्रतिष्ठा वैश्विकपटले समेधिता। यतः अद्यावधिपर्यन्तं न हि कश्चन देशः स्वकीये प्रथमप्रयासे मङ्गलग्रहं प्रति यानप्रेषणे सफलताम् अलभत। हर्षस्य विषयोऽयं यत् भारतः निजप्रथमे प्रयासे एव स्वलक्ष्यं प्राप्तवान्। अमेरिका, यूरोपसङ्घः, सोवियत रूसः इति त्रयेण सह भारतः चतुर्थः देशः अस्ति यस्य त्रिवर्णः ध्वजः मङ्गलग्रहे प्रतिभाति। अपि चास्य देशस्य प्राविधिककौशलं प्रतिपादयति। सम्प्रति संसारेऽस्मिन् मङ्गलग्रहं प्रति यानप्रेषणस्य एकपञ्चाशत् प्रयासाः अभवन्। तेषु प्रयासेषु एकविंशति प्रयासाः एव सफलाः जाताः। प्रयासेऽस्मिन् अमेरिकादेशस्य प्रथमः प्रयासः अपि विफलः जातः। नासा चतुष्षष्ट्युत्तरैकोनविंशति ख्रीस्ताब्दे मैरिनर् नव मिशन् इति माध्यमेन मङ्गलग्रहकक्षं प्राप्तवान्। सामान्यतया अन्तरिक्षस्य अन्वेषणस्य कार्यक्रमः अतिव्ययसाध्यः भवति। परञ्च अस्माकं मङ्गलकार्यक्रमस्य इदं वैशिष्ट्यम् अस्ति यदत्र अतीव न्यूनं धनमेव व्ययीभूतम्। अस्मिन् कार्यक्रमे पञ्चाशदुत्तरचतुश्शतकोटिरूप्यकाणि निवेशितानि।
एतावद्धनं न्यूनम् आसीत् अन्यदेशीयापेक्षया। अपि च नासायाः मावेन् मिशन् इत्यस्य व्ययीभूतधनस्य दशमः भागः वर्तते। अतोऽत्यधिकं धनं तु वैदेशिकचलच्चित्रनिर्माणे निवेशितं भवति। भारतः तरल मोटर इति प्रविधिना मङ्गलकक्षायां मङ्गलयानं स्थापितवान्। ततः पूर्वं न हि कश्चन देशः एतादृशाय कार्यक्रमाय तरल मोटर इति प्रविधिं प्रयुक्तवान्। यतः प्रायः अस्य प्रविधेः प्रयोगः चन्द्रग्रहकक्षाप्रवेशाय क्रियते। P S L V C पञ्चविंशति प्रक्षेपकयानेन मङ्गलयानस्य गतिः प्रतिनिमेषं द्वाविंशतिः दशमलव पञ्चशत किलोमीटर् परिमिता इति आसीत्। वैज्ञानिकाः गतिनियन्त्रणं कृत्वा प्रतिनिमेषं चतुर्दशमलव षट् किलोमीटर् परिमितं कृतवन्तः। अयं कार्यक्रमः कठिनतमः आसीत्। यतः अत्र अवधेयताम् इयम् आसीत् यत् यानस्य गतिः एतावन्मन्दा मा भवतु येन तत् यानं मङ्गलस्य अधिकरणे ध्वस्तं भवेत्। अपि च यानस्य वेगः एतादृशः तीव्रः न स्यात् येन तत् मङ्गलकक्षात् बहिः अन्तरिक्षे विलुप्तताम् आप्नुयात्। अस्य यानस्य वेगः सप्तधा परिवर्तितः। मङ्गलयानेन सार्धं कतिपयानि प्रयोगात्मकानि उपकरणानि यन्त्राणि चापि प्रेषितानि। तेषु छायाग्राहकयन्त्रेण मङ्गलग्रहे यानस्य प्रवेशे एव तस्य ग्रहस्य चित्रम् अधिगतम्।
वस्तुतः अस्य प्रयोगस्योद्देश्यं तत्र जीवनास्तित्वस्य अन्वेषणमेव। किं ब्रह्माण्डे पृथिवीग्रहे एव जीवाः विद्यन्ते इति मूलप्रश्नः। अपि च किं मङ्गले जीवनम् आसीत्? आहोस्वित् भविष्यति वा? तस्याधारस्य संरचनायाः वातावरणस्य तत्रस्थाः ये खनिजपदार्थाः तस्याध्ययनं किं मङ्गलग्रहे जलस्य अस्तित्वम् आसीत्? किमत्र रक्तग्रहे मीथेन अस्ति वा? न, यतः तस्यास्तित्वमेव जैविकं क्रियाकलापं निर्दिशति। एते प्रश्नाः अपि शोधनीयाः। खलु अस्माकं मङ्गलयान कार्यक्रमः समग्रान्त समग्रान्तरिक्षान्वेषणस्य शोधकार्यक्रमस्य आदर्शभूतः। अस्य साफल्येन अन्तरिक्षे भारतस्य प्रभावः उत्कर्षतां प्राप्नोत्। अनेन अनेन अन्तरिक्षव्यवसायस्य अवसरः आयास्यति युवानश्चापि सक्रियाः भविष्यन्ति।